दरींदगी का एक ऐसा केस जो आपके भी रोंग्टे खड़े कर देगा अब ना वो मुस्कान बची है ना वो मा बची है और ना ही वो मासूम बच्चा ये मडर जैप्र के एक पोर्श एरिया के इस फ्लेट में दिन धाड़े हुआ था ना लूट पार्ट ना स्वेता के साथ बदसलुकी और ना ही ऐसा कोई विटनेश जिसने उस दिन स्वेता के घर किसी को आते जाते देखा हूँ पहले मा की लास मिलती है और उसके बाद मासूम बच्चे शरहम की जो की रोहित और स्वेता की साधी के साथ साल बाद हुआ था आकिर इस दो साल के बच्चे से किसी क क्या दुस्मनी थी इस डबल मर्डर केस के पीछे कई पहलू है और हर पहलू के पीछे का एक सच जो हर कोई जानना चाता है क्या इसमें किसी घर वाले का हाथ ता या फिर बाहर के किसी सातिर गिरो का हाथ ता आकि इसकी सच्चा ही क्या है क्यों इन दोनों को मारा गया और इन दोनों के मरने से किसको जादा फाइदा था वेलकम टू दे शो, माइने मिल सीसराम चोधरी और आज का केस है जैपूर का डबल मडर केस 7 जनावरी 2020 सुएता के घर की बेल बसती है सुएता जब दरवाजा खोलती है तो सामने खड़े सक्स को वेल बहुत अच्छे से जानती है और सुएता उसे अंदर लेके जाती है और खुद किचन में चाय बनाने के लिए चले जाती है लेकिन जिस सक्स के लिए सुएता चाय बनाने गई थी और इस गटना के दोरान सुएता बहुत बार चिल्लती भी है बट उसका बेटा सिरेम जो कि दो साल का था वो किसी दूसरे कमरे में सो रहा होता है जहां पे वो अपनी मा की चीखने की आवाज नहीं सुन पाता है और नहीं कोई सुएता के चिल्लाने की आवाज बाहर भी सुन पाता है जिसकी वज़े से कोई भी उस प्लेट के अंदर नहीं आ पाता है और ये हमला इतना अचानक हुआ था कि सुएता के पास खुद को बचाने तक कोई मोका नहीं था सामको जब कामवाली बाई गर के अंदर आती है तो सुएता की लास नीचे फर्स पर पड़ी देख पाता है तो पुलिस नीचे जब उस अपार्टमेंट के अंदर पहुंचती है तो चारो तरफ खुद के धब्बे थे अंदर सुएता की खुद से लटपत बोड़ी पड़ी पड़ी थी सुएता की ये कंडिसन देखकर पुलिस को समझ तो आ चुका था कि किसी बारी हतियार से सुएता के उपर हमला किया गया था पुलिस जब वहाँ पर आसपास की तलासी करती है वहाँ पर उसका बच्चा मिसिंग था पुलिस नी जब सुएता के घर में आसपास तलासी की तो पता चला कि सुएता का मुबाइल फोन मिसिंग था लेकिन बाकी का सारा सामान वेसे क के वेशा रखा था पुलिस को एक चीज़ कंफर्म हो चुकी थी कि ये मामला कोई लूट पार्ट का नहीं है और साथ ही वहाँ पे स्वेता का 21 महीने का बेटा स्रेयम भी गायब था बिस्तर और खिलोनों पर लगे ब्लड के दब्बो से पुलिस को किसी अनोनी की आसंका लग हुए थे इनका बेटा स्रेयम जो कि साधी के साथ साल बाद पेदा हुआ था स्रेयम के आने के बाद घर में खुसियों का माहूल था साथ जनवरी 2020 साम साड़े 5 बजे रोहित उस टाइम ऑफिस में था तब उसके पोडोसी अजे का कोल उसको पहुंचता है और रोहित बाग इस लाग रूपय का इंतजाम कर लो क्योंकि तुमारे बेटे को किडिनेप कर लिया गया है और रोहित ने इस मेसेज को पुलिस कर्मियों को दिखाया और साथ ही सुएता के बाई सुभम को ये मेसेज बेज कर इनफॉर्म किया और पुलिस ने इन्वेस्टेगेशन सुरू तो सुएता के पडोस वाले फ्लैट के अंदर एक हिडन केमरा लगा वा था जिसका कुछ हिस्सा सुएता के घर के में दरवाजे को भी कवर करता था। पुलिस ने जब सुएता के पडोसियों से कॉंटक्ट किया तो उन्हें पता चला कि वो पूरी फैमिली बाहर गूमने गई हुई हैं तो उनसे परमिसल लेने के बाद पीछे के दरवाजे से पुलिस उनके फ्लैट के अंदर एंटर करती है और वहां से एक रफ इमेज निकाल लेती है जो कि पुलिस के बाद में बहुत ज़ादा हेल्प भी करती है तो पुलिस के पास किड़ने पर की एक रफ इमेज तो आ चुकी थी बट अभी तक भी स्रेम का कोई पता नहीं चला था अब पुलिस के सामने एक बहुत बड़ी चुनूती थी स्रेम को सही सलामत ढूंड निकालना तो पुलिस ने यहाँ पर अपने सारे रिसोर्सिस काम में लिये और वहीं पर डेड़ सो से 200 लोग की ए एक और खुला सा किया कि पांच तारिक को उनके पास में फोन जाता है जहाँ पर रोहित स्वेता के घरवालों को ये बताता है कि आप अपनी बेटी को ले जाए हम इसको नहीं रखना चाहते हैं तो यहाँ से पुलिस का कुछ सा के रोहित के उपर भी डाइवर्ट हो जाता है कि आखिरकार ये मामला क्या है और साथी स्वेता के परिवार वालों ने ये चीज भी बताई कि साधी के समय उनमें बहुत जदा जगड़े हो चुके थे क्योंकि स्वेता के परिवार वाले चाहते थे साधी कानपुर में की जाए जबकि रोहित के परिवार वाले चाहते सर्वी लेंस पे लगाने के बाद पता चलता है कि किड़ने पर बार बार अपनी लोकेशन बदल रहा है लेकिन रोहित किड़ने पर को 30 लाग रुपे की फिरोती देने के लिए भी तेयार हो जाता है आठ जनवरी 2020 को पुलिस को जिस बात का अंदेशा था वे बात सच निकली दोपर साड़े बार बजे के आसपास अपार्टमेंट के पीछे जाडियों में श्रेम की लास चादर से लिप्टी मिली और स्रेम का भी स्वेता की तरही बेई रहमी से कतल किया गया था रोहिद जब पुलिस के साथ मोक्य पर पहुचता है तो अपने बेटे की लास दे कर सदमे से जमीन पर गिर जाता है श्रेम की पुस्ट मार्टम रिपोर्ट जब आती है उसमें जो स्वेता की डेत का टाइम ता उसी टाइम पे श्रेम की डेत भी हो चुकी थी तो पुलिस ये तो तैह कर चुकी थी कि मामला किड्नेपिंग का नहीं था मामला कुछ और ही था लेकिन ये खबर किड्नेपर को नहीं थी कि पुलिस के हाथ स्रेयम की बोडी भी लग चुकी है और अब मीडिया से और आसपास के लोगों से पुलिस के उपर बहुत ज़ादा रबाव बन चुका था तो पुलिस इसके पीछे की जाच के उपर लग जाती है कि आखिर ये मडर कैसे हुआ और किस ने करवाया था और पुलिस ये चीज पता करने के लिए रोहित के ओफिस जाती है लेकिन वहाँ पे CCTV चेक करने के बाद पता चलता है कि रोहित 7 जनौरी को स लग चुकी थी क्योंकि उसको डूणने के बाद में सारी गुत्ती सुलज जाती और पुलिस के टेकनिकल टीम ने जो कि स्वेता का नंबर था उसको सर्वी लेंस पर डाला वा था जो किड़ने पर यूज कर रहा था किड़ने पर ने रेगुलर 6 लोकेसने बदली उसमें ए पैने वे जूते उसप घर के बाहर खुले वे थे यहां से पुलिस की सक्की सुरिय यकीन में बदल जाती है और पुलिस उस घर के चारो तरह फेल जाती है और वहांसे उस अपरादी को पकड़ती है जिसका नाम था सोरब चोधरी जिसने सूथा और स्रेयम दोनों की हत्या क और जब पुलिस सोरब को रिमांड पर लेती है, तो यहाँ से सारा असली खेल पता चलने लग जाता है, क्योंकि सोरब उसे इन्वेस्टीगेसन के अंदर नाम लेता है रोहित का, कि ये सारी प्लानिंग मेने और रोहित ने की थी, और रोहित को पकड़ने के बाद पुलिस को जानती थी और हरी सिंग को भी जानती थी रोहित और सोरब चोधरी अपने ओफिस से फ्री होकर बाहर होटल में भी मिलते थे और रोहित ने ये भी कंफर्म किया कि इस गठना को अंजाम देने के लिए सोरब को 10 हजार रुपे दिये थे और साथ में उनके बीच भी ये सोधा भी हुआ था कि जब सोरब रोहित की पतनी स्वेता और उसके बच्चे को मार देगा उसके कुछ टाइम बाद एक से दो महीने के बाद में रोहित सोरब की पतनी को भी मार देगा जो कि प्रेगनेंट थी और ये सारी चीज पुलिस को पता चल चुकी थी ये सारा सडियनतर रोहित के द्वारा ही रचा हुआ था और तब ये चीज सोरब ने भी कन्फरम की कि रोहित इस प्लान को कुछ इस तरीके से बना रहा था कि हत्या होने के बाद भी इसको किड्नेपिंग की तरफ ले जाये जाएगा और वहाँ पे ये पुलिस को पागल बनाना चाहते थे ताकि पुलिस उस किड्नेपर के पीछे लग जाए और ये दोनों आसानी से बच निकले और इस गटना में पुलिस की जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है क्योंकि 50 गंटों के बितरी पुलिस ने इस केस को सौल कर दिया था और दुख की बात ये है कि सारा सच सामने आने के बाद भी आज 4 साल इस केस को बीच चुके हैं ये केस कोर्ट में चल रहा है जबकि अब तक स्वेता और स्रेहम को कोई भी इंसाफ नहीं मिला है और स्वेता की बुड़े माबाप इंसाफ की रा देखते देखते ठक चुके हैं लेकिन उनको सिर्फ मिल रही है तो कोर्ट की तारिख है अगर स्रेहम जिन्दा होता तो आज पूरे 6 साल का हो गया होता लेकिन दुर्बागे से उसे एक ऐसा पिता मिलता है जो किसी हेवान से कम नहीं था